भगवान श्री राम को मरियादा पृष्योत्म क्यों कहा जाता है? मगर उससे पहले जान लेते हैं समान्यथा की स्थिती क्या होती है? जब आप सुक और दुख में समान भाव में स्थित रहते हैं, उसे समान्यथा की स्थिती कहते हैं गीता में एक बहुती अच्छी बात बताई गई है अर्थात जो धीर मनुष्य सुख और दुख में सामान रहे जब उसे भार के किसी भाव की जरुवत नहीं पड़े जब कोई मिट्टी पत्थर सोने को एक भाव समझने लगता है जब उसके लिए ना तो कोई प्रिय और ना कोई आप्रिय रहे जो मनुष्य निंदा और स्तुती में अपना धीरज नहीं खोता ठीक जिस प्रकार भगवान श्री राम थे राजा बनने से पहले ना कोई खुशी और वन जाने पर ना कोई दुख हर स्थिती में स्थिर रहने वाले और मर्यादा का पालन करने वाले